Welcome friends to VITORR CLASSES. So हम एक और वीडियो आपके लिए लेके आए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के पर्पज़ के लिए, और ये SSC GD का 12 जनवरी का SHIFT 2 का मैथ्स का SOLUTION है। तो चलिए इसे हम लोग देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि एक स्टोर में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये अंकित मूल्य वस्तु सत्ताईस हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये में रियायती मूल्य पर उपलब्ध है। उस वस्तु की दी गई छूट प्रतिशत कितनी होगी? तो छूट प्रतिशत के लिए हमें निकालना पड़ेगा पहले छूट कितना होगा। तो वस्तु का दाम था शुरू में आठ अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, उसे बेचा गया सत्ताईस हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये में, तो ये हमारा छूट आएगा। ठीक है, तो इसे घटाएंगे तो आएगा पाँच पाँच आठ, आठ सौ पचपन हमारा छूट हो गया। तो छूट निकालने के लिए छूट ऊपर, अब छूट दिया किस पे गया अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ पे, तो इसे नीचे रख लेंगे हम लोग, इंटू सौ कर देंगे। तो इससे ये काटेंगे और इसके तीन बार में ये कट जाएगा। ठीक है, तो आप देख लीजिएगा करके डायरेक्टली। देखिए चार होगा नहीं क्योंकि बिठाएंगे ज़ीरो आ जाएगा, लास्ट में एक से करेंगे तो एक बार में नहीं कटेगा, दो से भी कटेंगे तो भी नहीं आएगा, तीन ही बचा। तो फिर तीन आप एक बार गुना करके चेक कर लीजिएगा एट सौ पचपन आ रहा है कि नहीं, अगर आ गया तो वही आंसर सही है। अगला क्वेश्चन, यदि एक निश्चित धनराशि दो वर्ष के लिए दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण बीच का अंतर चार सौ चौंसठ रुपये है, तो निवेश की गई धनराशि ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो इसका एक दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज का और साधारण ब्याज के अंतर का फॉर्मूला होता है P into R by hundred का होल स्क्वायर, जो कि आपको दिया गया है अंतर चार सौ चौंसठ रुपये। ठीक है, तो धनराशि ज्ञात करना है, आर हमें पता है दस बटा सौ, ये हो गया, तो ज़ीरो से ये ज़ीरो कट गया, दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा, सौ नीचे आए तो सौ ऊपर हो जाएगा, तो P हो गया चार छः चार जीरो जीरो। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किसी वस्तु की अंकित मूल्य क्रय मूल्य से पच्चीस परसेंट अधिक है, तो एमपी जो है सीपी से पच्चीस परसेंट अधिक है, तो एक सौ पच्चीस बाई सौ लिख सकते हैं हम लोग, सिंपल सी बात यही हो गई। ठीक है, तो ये सीपी नीचे चला आएगा, ये पच्चीस से आप काट लेंगे पाँच बार में, पच्चीस से कटेगा चार बार में, तो एमपी हमारा पाँच, ये चार। दस परसेंट लाभ अर्जित करने के लिए विक्रय मूल्य पर कितनी छूट होनी चाहिए? अब बोला क्या है कि दस परसेंट लाभ करने के लिए, ठीक है, तो 10% लाभ करने के लिए विक्रय मूल्य पर कितनी छूट होनी चाहिए? तो 10% अगर लाभ करेंगे हम लोग, ठीक है, तो 10% लाभ करने के लिए हमें सीपी का 110% निकालना पड़ेगा। तो एसपी कितना हो जाएगा हमारा, फोर इंटू एक सौ दस बाई सौ, ये कट गया, ये कटेगा आपका दो बार में, पाँच बार में, दो से ये कटेगा दो बार में, तो बाईस बटा पाँच। तो ये मेरा बाईस बटा पाँच क्या आ गया हमारा एसपी। अब एमपी कितना था, पाँच, तो छूट कितना देगा, पाँच माइनस बाईस बटा पाँच, तो इसे सॉल्व करेंगे आएगा पच्चीस माइनस बाईस, तो तीन बटा पाँच। तीन बटा पाँच किस पे छूट देना है हमें, एमपी पे, तो एमपी नीचे इंटू सौ, तो ये आ गया पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि देखिए पाँच भाग में है तो इससे गुना होके सौ आ जाएगा, तो पच्चीस से कटा ये चार बार में, ये आपका बारह परसेंट, तो बारह परसेंट छूट उसे देना पड़ेगा, तो हमारा आंसर आएगा। तो सिंपल तरीके से आप करिए, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हमने किया जो रिलेशन दिया था एम पी पाँच निकाल लिया, सी पी चार निकाल लिया। अब बोला है कि उसे दस परसेंट लाभ करना है, तो इसी पे लाभ करेगा दस परसेंट, तो इसको हमने दस परसेंट निकाल लिया, दस परसेंट ज़्यादा लाभ कर रहा है इसलिए एक सौ दस परसेंट निकाला, ठीक है। तो एक सौ दस परसेंट इतना आ गया। अब पाँच रुपये में उसको एम पी था, तो छूट इस जितना में इतना में बेचा है, तो देख लेंगे कितना छूट दे के बेचा, तीन बटा पाँच छूट दिया, तो छूट ऊपर नीचे एम पी इंटू सौ, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुना है। यदि इसकी लंबाई सात मीटर घटा दी जाए और चौड़ाई सात मीटर बढ़ा दी जाए तो इसका क्षेत्रफल में इक्कीस सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाती है। पूर्व में आयत की लंबाई कितनी थी? देखिए सबसे पहले आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। आयत मतलब रेक्टेंगल जो इंग्लिश वाले हैं, तो लंबाई को हम लोग चौड़ाई के तीन गुनी है, तो चौड़ाई को हम लोग या ब्रेथ लिख लेते हैं डायरेक्टली, बी ये हो गया एल, तो बी हमारा अगर एक्स होगा तो ये होगा थ्री एक्स, तो एरिया कितना हो गया थ्री एक्स इंटू एक्स, तो थ्री एक्स स्क्वायर। जब भी इसे गुना करते हैं तो एक्स एक्स है तो एक्स स्क्वायर हो जाता है ये, ठीक है। अब हम लोग को क्या बोला गया, लंबाई सात मीटर घटा दी जाती है, तो नया लंबाई कितना हो गया थ्री एक्स माइनस सात, ठीक है, और चौड़ाई बढ़ा दी जाती है तो हो गया एक्स प्लस सात। तो अब भी अगर इन दोनों को गुना करेंगे तो भी क्षेत्रफल आना चाहिए, तो थ्री एक्स माइनस सात का इंटू एक्स प्लस सात, ये नया क्षेत्रफल ये पुराना क्षेत्रफल, दोनों को घटाएंगे तो कितना क्षेत्रफल वृद्धि हो गया इक्कीस।
अब इसको सॉल्व करेंगे तो पहले एक बार इससे गुना करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, फिर इससे गुना करेंगे ग्यारह एक्स, फिर इससे गुना करेंगे सात एक्स माइनस उनचास, three x square equal to twenty one. तो ये और ये कट गया, तो इक्कीस में सात गया चौदह एक्स, इधर माइनस में फोर्टी नाइन इधर आएगा प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो ये जाएगा आपका सेवेंटी। तो एक्स इक्वल टू पाँच। तो पूछा क्या पूर्व की आयत की लंबाई थी कितनी गुना थी, तीन गुना, तो पाँच का तीन पंद्रह, तो पंद्रह हमारा आंसर। तो हमारा अगला सवाल ये है कि पी रुपए की धनराशि उधार ली गई और दो समान वार्षिक किस्तों में उसका वापस भुगतान किया था, जिसमें प्रत्येक किस्त पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये की थी। यदि ब्याज की दर पाँच परसेंट वर्ष थी और चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक संयोजित था तो पी का मान निकालें। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो पी निकालने के लिए किस्त वाला क्वेश्चन में चक्रवृद्धि ब्याज रहेगा, तो ऊपर जो दिया जा रहा है वो रखेंगे और नीचे रखेंगे वन प्लस are by सौ। मतलब ये अगर एक साल में ख़त्म हो गया तो इतना छोड़ देते हैं, अगर दो साल में ख़त्म किया गया है तो ये कुछ इस तरीके से आएगा। तीन होता तो सेम चीज़ प्लस बाई थ्री, ठीक है। तो ये आप करेंगे सॉल्व, ये आएगा आपका इक्कीस बटा बीस, तो बीस ऊपर इक्कीस नीचे। तो एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, इससे आपको तीन पाँच दो आठ जीरो कॉमन निकाल सकते हैं हम लोग। तो पहले ये निकाल लेंगे और यहाँ से बीस ऊपर नीचे इक्कीस, सेम चीज़ यहाँ पे भी होगा, पर ये बीस बाई इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए बीस बाई इक्कीस यहाँ पे भी है, तो यहाँ से कॉमन निकाल लेते हैं, तो यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा बीस बाई इक्कीस। कॉमन निकालना मतलब क्या हो गया कि डिवाइड करने, यहाँ पे बीस बाई इक्कीस एक था तो एक बाहर निकला तो सिर्फ वन बचा, यहाँ पे दो था तो ये बच गया। अब इसको ऐसे लिखेंगे, ठीक है, तो ये हो गया लसा लिखेंगे इकतालीस बटा इक्कीस। अब इससे हमको बस इसको काटना है और हमें सॉल्व करना है, हमारा आंसर आ जाएगा। तो six five six double zero. एक चीज़ आप थोड़ा इसमें दिमाग ये लगा सकते हैं, ये देखिए आंसर पॉइंट में तो है नहीं, और इकतालीस जो है वो किसी से भी नहीं कटता, किसी भी पहाड़ से, तो इसमें से जो भी नंबर इकतालीस से कट जाएगा वही आपका आंसर होगा। थोड़ा ये दिमाग आप यूज़ कर सकते हैं कि आपको टाइमिंग कम लगेगा। अगला सवाल, पाँच अंकों की संख्या तीन दो जीरो पाँच चार पाँच पाँच चार ग्यारह विभाजित, यदि इनके अंकों को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो बनने वाली नई संख्या इनमें से किससे विभाजित होगी।
तो इसे बढ़ते क्रम में सजाना है, ठीक है। तो बढ़ते क्रम में कैसे सजाएंगे? सबसे पहले छोटा थ्री फोर फाइव, तो अगर तीन से देखने के लिए कैसे करते हैं, तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, नौ पाँच चौदह, तो नहीं कटता है तो इसे छोड़ देंगे। पाँच से कटेगा, लास्ट में पाँच है तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं था। अगला सवाल, तीस व्यक्ति दस घंटे में पचास पेड़ काटते हैं, दस व्यक्ति काम छोड़ देते हैं तो पंद्रह घंटे में कितने पेड़ काट पाएंगे? ठीक है, तो ऐसे करके सोच सकते हैं हम लोग कि देखिए पहले तीस व्यक्ति थे, दस घंटे काम कर रहे थे, ठीक है, तो तीन सौ घंटे में ऐसे कर सकते हैं, समझ लिया, ऐसे तीन सौ घंटे हो गए, हम्म, तीन सौ घंटे में पचास पेड़ काटते हैं, तो एक घंटे में कितना पेड़ काटेंगे, पचास बटा तीस इंटू दस। अब बोला गया दस व्यक्ति काम छोड़ देते हैं तो बचा कितने व्यक्ति, बीस व्यक्ति, और हर व्यक्ति पंद्रह घंटा काम करता है, तो पचास इंटू तीस इंटू दस इंटू बीस इंटू पंद्रह, तो दस से कटा दो बार में, पंद्रह से कटाइए दो बार में, दो से कटाइए पच्चीस बार में, तो पचास, तो पचास पेड़ और काटे जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो हमने क्या किया था कि तीस, अगर एक व्यक्ति दस घंटा काम कर रहा है तो तीस व्यक्ति तीन सौ घंटा काम कर रहा है, तो तीन सौ घंटे पचास पेड़, फिर से तीन सौ ही घंटा आ गया था, कोई बात नहीं था। अगला क्वेश्चन, चौथा अनुपात निकालने के लिए, तो चौथा अनुपात निकालने के लिए हम करेंगे से छत्तीस बटा अड़तीस बराबर नब्बे बटा एक्स। पहले इन दोनों का भाग करेंगे, फिर चौथा अनुपात लिखेंगे नब्बे के बाद, तो एक बार ये बटा ये, फिर तीसरा चौथा को, तो एक्स यहाँ आ जाएगा, तो नब्बे इंटू अड़तालीस बाई छत्तीस, तो मतलब क्या हुआ, बीच के दोनों वाले को गुना करेंगे और पहले वाले से भाग कर देंगे तो चौथा अनुपात भी निकल जाएगा। इसे सॉल्व कर सकते हैं हम लोग, बारह से काटेंगे तीन बार में, ये बारह से कटा चार बार में, तीन से कटा तीस बार में, तो एक सौ बीस। अगला क्वेश्चन, साठ लीटर के मिश्रण के दूध में दूध और पानी का अनुपात इतना है, तो साठ लीटर का मिश्रण है, ये मिल्क और ये वाटर टू इस टू थ्री में है, ठीक है, तो टू इस टू थ्री मतलब कितना मिल्क हो जाएगा, टू बाई फाइव इंटू, तो मिल्क हो गया ट्वेंटी फोर और पानी हो गया छत्तीस। बोला है कि दूध और पानी का अनुपात वन इस टू टू करने के लिए पानी की कितनी मात्रा मिलानी जानी चाहिए, तो मान लीजिए एक्स मात्रा मिलाएंगे तो चौबीस बटा छत्तीस plus x equal to one by two बोल रहा है, है ना, तो ये दो इससे गुना होगा तो अड़तालीस, ये होगा छत्तीस प्लस एक्स, तो एक्स हो गया बारह, घटाएंगे आगे तो बारह हमारा आंसर है।
इसका बोला एच सी एफ या महत्तम समापवर्तक निकालने। तो जब भी ऐसे निकालने बोलते हैं तो ऊपर वाले का मसा निकालते हैं, तो चार आठ दो का मसा तो दो ही आएगा, और इनका लसा निकालेंगे पाँच पंद्रह पैंतीस का, तो एक सौ पाँच आएगा। लसा ऐसे निकाल सकते हैं, पाँच एक तीन सात इक्कीस एक सौ पाँच। अगला क्वेश्चन, पहले छः सम संख्याओं का औसत। तो सम संख्याओं का औसत बोलेगा, अगर पहले छः सम संख्या तो एन प्लस वन आंसर होता है। पहला छः बोला गया था सात, अगर विषम बोलता तो औसत सम, ठीक है, औसत जो होगा ये योग के बारे में नहीं बोल रहा हूँ मैं, ये डायरेक्ट औसत निकालने का फॉर्मूला है। अगर प्रथम सात और विषम संख्याओं का औसत बोलता तो सात लिख देते, सम का बोलता तो आठ लिख देते, ठीक है। अगला, एक व्यक्ति ग्यारह घंटे में धारा के अनुकूल अट्ठासी किलोमीटर और बारह बारह घंटे में धारा के प्रतिकूल बहत्तर किलोमीटर नाव चला सकता है, धारा की गति कितनी होगी? तो हम लोग मान लेंगे, देखिए नाव की गति हमेशा एक्स होती है और धारा की गति वाई, तो अनुकूल में दोनों की गति जुड़ जाती है। तो इसमें इसका कितने गया है, अट्ठासी किलोमीटर गया है ग्यारह घंटे, तो दूरी बटा समय करेंगे तो गति निकलेगा आठ, और प्रतिकूल एक्स माइनस वाई बहत्तर बाई बारह छः, ठीक है, जोड़ेंगे। देखिए अगर धारा की गति पूछिए तो हमें वाई निकालना था, तो हम क्या करते हैं, घटा देते हैं। किसी घटाएंगे तो क्या होगा, x plus y minus x, और जब इसमें माइनस करेंगे हम लोग तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये आठ माइनस छः हो जाएगा, तो एक्स एक्स कट गया, तो two y equal to two, तो वाई इक्वल टू वन, तो वन हमारा आंसर है। अगला क्वेश्चन, सुमन 40 ग्राम किलोग्राम गेहूं को इतना प्रति किलो की दर से और 30 किलोग्राम गेहूं को चौदह प्रति किलोग्राम की दर से खरीदती है। पूरे मिश्रण में पाँच परसेंट लाभ करने के लिए उसे प्रति किलोग्राम किस दर पे बेचना पड़ेगा? ठीक है, तो इसको हम लोग बहुत सारे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले तो कितना पैसा लग रहा है वो निकालेंगे, तो 40 किलो का बारह दशमलव पचास से खरीद रही है और 30 किलो को चौदह रुपये प्रति ग्राम से खरीद रही है। तो अगर इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा 920, तो 920 रुपये में वो खरीद रही है, उसे लाभ कितना करना है? तो अच्छा, सबसे पहले हम ध्यान देंगे कि 40 प्लस 30 तो 970 किलोग्राम गेहूं खरीद रही है 920 रुपये में, तो एक किलोग्राम कितना में खरीद रही होगी, बटा सत्तर, तो ये लगभग लगभग आएगा तेरह दशमलव एक चार। ठीक है, अब इसे में कितना इसमें इसको बेचना है, पाँच परसेंट के लाभ पे बेचना है, तो इसको हम एक सौ पाँच निकाल लेंगे, ठीक है, तो ये आएगा तेरह दशमलव अस्सी। तो अगर एक किलो को एक सौ तेरह तेरह दशमलव अस्सी में बेचेगी तो उसका लाभ हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, कपिल और प्रकाश मिलकर एक कार्य को पैंतालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। प्रकाश और पीहू साठ दिन में, कपिल और पीहू मिलकर साठ दिन में। तो ये देखिए कपिल और प्रकाश पैंतालीस, प्रकाश और पीहू साठ, कपिल और पीहू साठ। तो एक नंबर मानेंगे एक सौ अस्सी, तो ये चार से कटेगा, ये तीन से, ये तीन से। देखिए अगर हम इन सबको ऐड करेंगे क्या निकला, एफिशिएंसी निकला या क्षमता निकला इन दोनों का। एक दिन में ये इतना काम करते हैं, एक दिन में ये दोनों इतना करते हैं, एक दिन में ये इतना करते हैं। तो सबको जोड़ेंगे तो दो बार कपिल, दो बार प्रकाश, दो बार पीहू, और इधर आ गया आपका छः दस। तो Kapil Prakash Pihu equal to five. तो तीनों मिलके एक दिन में पाँच काम करते हैं। तो टोटल एक सौ अस्सी काम है, पाँच काम से करना है तो छत्तीस दिन में ख़त्म। टोटल काम छत्तीस है, एक दिन में पाँच काम दोनों को डिवाइड करेंगे, आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, एक बेलन का टैंक की क्षमता इतनी है, यदि इसके आधार का व्यास आठ मीटर है तो बेलन का टंकी की गहराई कितनी होगी। तो बेलन कार की आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, जो कि आपको दिया हुआ है ये। तो आपका मान बिठाइए बाईस बाईस बटा सात। देखिए व्यास यहाँ पे आठ है तो त्रिज्या होगा चार, तो हो जाएगा चार का स्क्वायर, एच हमें निकालना है। तो एच हो जाएगा आपका five six three two into seven बाईस इंटू सोलह। बस इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करके आंसर लिखना है। ठीक है, तो ये आएगा एक सौ बारह। अगला क्वेश्चन, तीन महीने के बच्चे का वजन तीन किलोग्राम थ्री पॉइंट टू किलोग्राम से बढ़कर छः किलोग्राम बढ़ जाता है, कितनी वृद्धि हुई? बच्चे का वजन, हाँ, तो कितना किलोग्राम बढ़ गया, छः में से तीन पॉइंट दो घटा देंगे तो दो दशमलव आठ किलोग्राम बढ़ गया। ठीक है, दो दशमलव आठ किलोग्राम किस पे बढ़ा है, थ्री पॉइंट टू पे बढ़ा है। थ्री पॉइंट टू नीचे इंटू सौ, सात से आ, चार से काटे सात बार में, ये आठ बार में, चार से दो बार में, पचास बार में, सॉरी पच्चीस बार में, तो पच्चीस into seven one seventy five by two, तो एट्टी सेवन पॉइंट फाइव। अगला सवाल, मुनाफ और सूर्य एक वृत्ताकार टैंक पर एक ही बिंदु से एक साथ चलना शुरू करते हैं और एक ही दिशा में ट्रैक के साथ दौड़ते हैं। ट्रैक पर बिंदु जिस पर वो इकतीसवें बार मिलते हैं, यदि वह बिंदु है जिस पर वो तैंतालीसवें बार मिलते हैं, यदि वही बिंदु जिस पर तैंतालीस बार मिलते हैं, यदि तीव्र गति वाले लड़के की गति को धीमी कर धीमे लड़के की गति का अनुपात एन टू वन है, जहाँ एन एक प्राकृतिक संख्या है, तो निम्नलिखित में से कौन सा एन का संभावित मान नहीं है। ठीक है, तो हम लोग इसको हर का हिसाब से सॉल्व करके चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा, एक बार मिलते हैं इकतीसवें पे, एक पर तैंतालीसवें पे, तो तैंतालीस माइनस इकतीस करेंगे मतलब बारह, हर बारह बार का डिफरेंस है, तो बारह बार मिलना चाहिए, उस हिसाब से देखना पड़ेगा। ठीक है, पहला चीज़ तो ये हो गया। अब इसमें बोला क्या गया है, तो अब इसमें डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू चेक कर सकते हैं हम। देखिए एन इस टू वन है तो मान लेते हैं ऑप्शन उठाते हैं, एन का लोग फाइव पकड़ते हैं, तो ये फाइव इस टू वन हो जाएगा, तो बड़े तेज का स्पीड फाइव एक्स, दूसरे का स्पीड एक्स, तो कितना आया ये फोर एक्स। ठीक है, सो फोर क्या है, फोर क्या है, फाइव का फैक्टर है, तो ये पॉसिबल हो जाएगा। सॉरी फोर जो है ट्वेल्व का फैक्टर तो पॉसिबल है। अगर हम लोग फोर और तो फोर एक्स माइनस एक्स करेंगे थ्री एक्स, तो भी फोर आएगा, तो भी ये फोर कटेगा। थ्री बिठाएंगे तो थ्री एक्स माइनस एक्स तो टू एक्स आएगा, टू से कटता है ट्वेल्व पॉसिबल है। छः से जब बिठाएंगे तो सिक्स एक्स माइनस एक्स तो क्या आएगा फाइव एक्स, तो ट्वेल्व फाइव से नहीं कटता है तो छः पॉसिबल वैल्यू है नहीं। तो हमने ज़्यादा कुछ किया नहीं है, बस ये निकाला कि कितने बार मिल रहे हैं, तो बारह, जो भी ऐसा नंबर मिलेगा इनका गति का जो डिफरेंस होगा उससे बारह कटना चाहिए, तभी हम लोग सॉल्व सॉल्व कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन, दो उम्मीदवार के बीच एक चुनाव में चौंसठ प्रतिशत मत प्राप्त हैं, वह छः तीन हज़ार चार हज़ार तीन सौ चालीस मतों के बहुमत से निर्वाचित होता है। डाले गए मतों की कुल संख्या कितनी है? तो एक चीज़ ध्यान दीजिए, जो उम्मीदवार जीता है उसे चौंसठ परसेंट मिले हैं, तो जो हारा होगा उसे छत्तीस परसेंट मिलेंगे, टोटल तो सौ ही परसेंट हो सकता है। अभी ये कितने परसेंट से इससे जीता है, घटाएंगे, चौदह में से छः गया आठ, पाँच में से गया तो अट्ठाईस, तो अट्ठाईस परसेंट जीता है, तो अट्ठाईस परसेंट और कितने वोट दिया हुआ है चार हज़ार तीन सौ चालीस से वो जीता है, तो हमें बस सौ परसेंट निकालना है, तो हमारा आंसर आ जाएगा।
ठीक है, तो बस इसे हम लोग को काटना पड़ेगा। तो अट्ठाईस से एक बार में पहले कटेगा, हम्म, तो ये आएगा, पूरा काटेंगे वन फाइव फाइव, तो one five five double zero, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन, एक पुराना रेफ्रिजरेटर बारह हज़ार रुपये में ख़रीदता है और एक हज़ार उसकी मरम्मत पर खर्च करता है, तो रेफ्रिजरेटर को पंद्रह हज़ार में बेचे उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? तो बारह हज़ार में ख़रीदा है, एक हज़ार में बेचा है, तो टोटल कितना खर्च कर दिया उसने? तेरह हज़ार रुपये। कितना में बेचा? पंद्रह हज़ार रुपये में। तो कितना का लाभ कमाया? दो हज़ार रुपये। किस पे कमाया? तेरह हज़ार पे, इंटू सौ, तो ये कट गया, तो दो सौ बटा तेरह, तो ये आएगा फिर पंद्रह सही पाँच बटा तीन। नॉर्मल कैलकुलेशन कर लीजिए आप लोग। नौ संख्याओं का औसत पंद्रह है, यदि पहले पाँच का औसत तेरह है और अंतिम पाँच का सत्रह है, तो इसमें देखिए मेन आपको इसमें समझना पड़ेगा एक पॉइंट। जैसे मान लीजिए नौ संख्या कोई भी है, तो बोला पहले पाँच का ये और आखिरी पाँच में भी पाँचवीं संख्या आता है, तो अगर हम इसका पूरा योग और इसका पूरा योग ऐड करेंगे तो दो बार पाँच आएगा, है ना, और हमें पूरे नौ का भी दिया हुआ है, तो पूरे नौ का हो जाएगा नौ इंटू पंद्रह, पहले पाँच का होगा तेरह इंटू पाँच, आखिरी पाँच का होगा सत्रह इंटू पाँच। तो इसमें क्या है, पाँच दो बार आ रहा है, इसमें सब एक एक बार आ रहा है, तो अगर इसमें से हम करेंगे तो सब तो एक एक बार आएगा ही, लेकिन पाँच दो बार आ रहा है, तो जब घटाएंगे इन दोनों को, जितना एक एक बार आया था सब कट जाएगा, तो पाँच एक्स्ट्रा बच जाएगा, तो ये हो जाएगा तेरह इंटू पाँच पैंसठ, ये हो जाएगा एट्टी फाइव, और पंद्रह इंटू नौ एक सौ पैंतीस। अब इसे जोड़े आप लोग, जीरो, तो कितना हो गया पंद्रह, तो पंद्रह हमारा आंसर है। तो इसी तरीके से इन क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं। अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे बताएं, और कैसा लगा बताएं ज़रूर कमेंट में। Thank you for watching and all the best for your exams friends. Thank you for watching again.